दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में लाइव प्रूफ मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने realme 9 Pro Plus के फ़ोन में always on display setting कैसे करेंगे, अपने लॉक स्क्रीन पे अपना नाम कैसे लिखेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है, यहाँ पे सर्च करना है always on display. Always on display search करने के बाद यही एप्लीकेशन दिखाई देगा। यहाँ पे ए वाला एप्लीकेशन देख सकते हैं, यही एप्लीकेशन डाउनलोड करना, बाकी कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना है, क्योंकि यहाँ आप देख सकते हैं 1 मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड किए हैं, 4.3 इसकी रेटिंग है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले सेटिंग के लिए लॉक स्क्रीन पे नाम लिखने के लिए काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। इसको ओपन करेंगे, एक्सेप्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे राइट साइड में नीचे की तरफ अलाउ now के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को परमिशन नहीं मिली है, तो यहाँ पे सभी एप्लीकेशन को मिली है, तो यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को भी हम परमिशन दे देते हैं, यहाँ से ऑन कर देते हैं। इसके बाद बैक आते हैं, नोटिफिकेशन एक्सेस हमें नहीं देना है तो यहाँ पे मे बी लेटर पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को वॉच फेस कस्टमाइजेशन का ऑप्शन दिखाई देता है, जो कि यहाँ पे दूसरे ऑप्शन पर मिल जाता है, आप देख सकते हैं वॉच फेस कस्टमाइजेशन का ऑप्शन है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। इस पर जैसे ये क्लिक करते हैं तो यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे आना है। डिजिटल क्लॉक के अंतर्गत यहाँ पे डिजिटल क्लॉक साइज आप लोग सेट कर सकते हैं। आप अगर लॉक स्क्रीन पर डिजिटल क्लॉक शो करना चाहते हैं उसका साइज है। इसके बाद आगे मैं बता रहा हूँ नाम भी लिखना, तो यहाँ पे हावर्स का कलर, मिनट का कलर चूज करना चाहते हैं तो जो डिजिटल क्लॉक आप लगाएंगे उसका मिनट का कलर कैसा होना चाहिए यहाँ से चूज कर सकते हैं। AM PM show करना चाहते हैं कर सकते हैं। यूज 24 हावर्स शो करना चाहते हैं इस पर क्लिक करके कर सकते हैं। फाइनली हमको मिल चुका है ऑन स्क्रीन मेमो का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करके आपको लॉक स्क्रीन के लिए जो भी नाम लिखना है यहाँ पे आप लोग इजीली लिख सकते हैं। चलिए फाइनली अपना नाम लिख देते हैं और यहाँ पे एक इमोजी भी हम सेट कर देते हैं। इसके बाद फाइनली आप लोगों को अपना फ़ोन लॉक करके दिखाते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं हमने नाम लिख दिया, इमोजी भी सेट कर दिया और यहाँ पे आपको मेमो फॉन्ट साइज का ऑप्शन है, मेमो फॉन्ट साइज के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग जो भी साइज़ रखना चाहते हैं आप अपने लॉक स्क्रीन नाम के लिए यहाँ से साइज़ रख दीजिए। इसके बाद फॉन्ट जो है यहाँ पे क्लिक करके आप उसका कलर वगैरह चूज कर सकते हैं, जो आपने नाम लिखा उसका कलर कैसा होना चाहिए तो यहाँ पे आप लोग सेलेक्ट कर लीजिए जो भी कलर आपको पसंद आता है। यहाँ पे हमने जो देख सकते हैं पिंक कलर ले लिया है। इसके बाद हम यहाँ सेलेक्ट कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे और जो एडवांस सेटिंग आप लोग करना चाहते हैं कर सकते हैं, बट हम यहाँ पे कुछ भी नहीं करेंगे। डिजिटल क्लॉक साइज वगैरह आप लोग बैटरी जो है डिस्प्ले करना चाहते हैं, चार्जिंग स्टेटस शो करना चाहते हैं, बैटरी साइज यहाँ पे शो ये सब करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। बाकी हम यहाँ पे कुछ भी नहीं करने वाले हैं। अब फाइनली अपने फ़ोन को लॉक करेंगे, आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखाएंगे लॉक स्क्रीन पे हमारा नाम कैसा शो हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं हमने अपने फ़ोन को लॉक कर दिया है। लॉक करने के बाद आपको 4 सेकंड वेट करना होगा। 4 सेकंड वेट करने के बाद ऑटोमेटिक आपके लॉक स्क्रीन पे आपका नाम दिखाई देगा। यहाँ पे डिजिटल क्लॉक था वो अभी दिखाई दे रहा है। मिनट का कलर हमने येलो किया था, येलो यहाँ पे दिख रहा है। यहाँ पे इमोजी सेट किया था, इमोजी भी दिख रहा है। तो इस तरीके से आप लॉक स्क्रीन पे नाम लिख सकते हैं, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले सेटिंग कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।